सबस्टेडिशन नुक्लियोफिलिक यूनी मॉलेकुला SN1 रियक्शन और यहां पर यह फ्रेंड साइड को ना रहा था C2H5 यह फिर CH3 कोई भी एक लेलो मुझे टर्शेरी लेना इसलिए में थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं CH3 तर्शेरी टर्शेरी टाइप लेना था यह तीन को जुड़ा यह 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 The Central Carbon is attached to another 3 Carbon atoms here in this case अभी भी Chiral है यह तो अभी भी Chiral है यह ना Chiral Now Here it involves It's not a strong nucleophile It involves weak nucleophile Weak nucleophile मतलग उसकी strength कम करनी है अभी आपको ठीक है ना जैसे OH- आ रहा था तो हो strong nucleophile था अभी कम strength वाला nucleophile अपन attack करेंगी Not OH- But say H2O आ गया Not CH3O- But CH3OH आ गया यह वीक होगे ना थोड़े से इंकी speed कम कर दिया इंकी strength कम कर दिया So fine Weak nucleophile जब attack करने आता है Okay So Now अभी यह क्यूंकि Weak nucleophile है इतने तेजी से attack नही कर पाया कि molecule को समझने से पहले OH का bond बन गया था और BR हड़ गया था ऐसे तो नहीं कर सकता है Water molecule ज्यान देना यह OH2O जब आया तो सबसे पहले तो जैसे SN2 में अपने बात किया था कि OH- आ रहा था SN2 में OH- क्या कर रहा था Front side से देखा BR है नहीं जाएंगे बहुत से कुरिटी टाइट है तो अपन क्या करते हैं पीछे से चले जाते हैं Back side attack किया उसने वो सीध चला गया और यह backside attack कर दिया था इतल से तुरंट बांड बन गना BR हड़ गया था तो यह तो molecule को भी पता नहीं चला था कि कभ उसका क्या है हो गया खुलिया पलड गया पूरा उसका पूरा structure inversion हो गया था बड़ यहां पर ऐसे नहीं होता है in the SN1 reaction in SN1 reaction this is the substrate where the step 1 is simply formation of carbocatine मतलब 2 steps है directly attack नहीं कर साहे है एक step में वो सब काम नहीं कर पाएगा क्योंकि उतनी strength नहीं है उसके अंदर ठीके ना उतनी strength नहीं है तो आप क्या होगा यह बस अपनी energy के साथ जाएगा H2O अपनी energy के साथ molecule के बाजू में जाएगा और अपनी energy transfer कर रहा है खुद नहीं जा रहा है अटैक करने के लिए बस संदेशा बेज रहा है मैं आ रहा हूं मैं आ रहा हूं तो जब संदेशा बेज दिया गया when the message is conveys to the molecule मतलब क्या message मतलब energy मिल गया molecule को तो molecule खुद सोचता है अभी energy तो आ रहा है तो अपनी दो electron लेके जाएगा मतलब यह carbon का भी लेके जाएगा और carbocation it forms carbocation so this is a rate determining step why rate determining step क्योंकि slow होता है क्यों slow होता है क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है देखो यह जो substrate है CH2D और यहां पर अपने नहीं अलब ब्रोमीन यहां पर अपने पास से कौन C2H5 और यहां पर मैंने लिया हुआ है methyl यह कुदी क्या कर रहा है क्या ब्रोमीन को तू चला जा ठीक है ना so if bromine is to be removed तो क्या होना यहां पर so this is rate determining step why it is rate determining step मैं बताऊंग आपको ठीक है ना अब क्या होगा देखो जान से देखना है देखो मैं सही निकाल रहा हूं क्या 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 मैं सही निकाल रहा हूं पर्पेंडिक्विलर है यह प्लेन को this is trigonal planar this is trigonal planar this is trigonal planar यह ऐसा पूर है यह ऐसा Carbocatine मतलब अभ्यस सी बात है SP2 hybridization के साथ trigonal planar geometry बन जाती है do you understand this yes so this is trigonal planar geometry this is trigonal planar species which is formed along with the BR बेचारे BR को जाना पड़ा minus now this is the first step formation of carbocatine कैसे होगा जब nucleophile आ रहा था ज्यादा steric endurance और weak nucleophile के का रहा है रहा है यह डिरेक्ली तो अटक नहीं कर पाया बट पैली step में क्या कर गिया उसने step one formation of carbocatine इस तरीके से what is rate determining step slowest step of mechanism स्थे स्थे उसके पास and that is why it is slow step rate determining step. अब जब कार्बो के टायम बना प्लेनर स्पिशेस बना है यह तो ट्राइगूनल प्लेनर है ना तो ट्राइगूनल प्लेनर है ना अब इसके उपर ओच यह जो है ना वाटर में से ओच माइनस निकल किया बाहर मैं क्या बोलों वाटर में से ओच माइनस निकल के आएगा बाहर और फिर अटाइक ओफ वट इस सेकंड स्टेप अटाइक ओफ न्यूकलियोफाइल और कार्बोकेटैन अटाइक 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 करेगा आराम से कोई दिखरत नहीं है उसको तो किऊंति प्लेनर स्पीशिज नो स्टेरिक इंडरंस कहीं से भी अटाइक करो भी सपोस्क। और तो यहां पर आपको मिल गाएग सिक फाइव और यहां पर है चछी तो यह तो प्लेनरれる कार्बोकेटैन है अब आपका यह झो नूकलियो फाइल है विच नुक्लियोफाइल यहां पर यह जो वाटर में से OH- आने वाला है, ठीक है ना, वाटर में से पूरा नहीं जुड़ेगा, ठीक है ना, पूरा जुड़ेगा तो फिर से इंस्टेबल लिखेगा, तो यह क्या करेगा, बोच साइड अटक, अगर आप इमेजन करेंगे तो होई समझ सकते है उसको, ठीक है, so this is fast step, यह वाली जो step है, वो फास्ट स्टेप है, और basically यहां से होई समझ प्लस अफ्टर अप्टर अटक हो जाता है, क्योंकि OH2 प्लस तो stable नहीं होगा, इसले अफ्टर अटक अवाटर अच्प्लस थोड़ेगा, तब वो ओच मैने जुड़ा होगा, देखेगा, अपर फ्रूप्स ल्यां डेन अगर यह फ्रॉंट साइड अटक कर गिया यहां पर आएगा कुन ओच माइनस यह जूड़िया और फिर यह जो बाकी के बच्चे वे तो चीज थे हैं यहां पर आएगा और अगर बाला फॉलो किया गया तो क्या बनता CH2D और यह इदर से कौन आया ओच माइनस और यहां पर कौन जूड़िया है यहां यहां पर कौन आजाएगा मिथायल यहां पर इनस ओम अईस ब्लीकर शक्रावब यहां पर इस तो बात करते हैं इस के यहां स यहां टीजियगा पर अगर में रस निकालना चाहूं, वन, क्या हो जाएगा भी, CH2D, और CC, तो ये दो, 3, 4, अगिन 4, लेस प्राइटाइज ग्रूपीज उन देश्ट वेश, चलो तो ठीग है, छोड़ दो उसको, 1, 2, 3, अग्लाइज मतलग ये को ने, र है, is it clear, this is R, now let's talk about this compound, 1, 2, 3, 4, again 1, 2, 3, this is what, R, and what about this one, 1, 2, 3, 4, anti-clockwise, S, समझ में, हारी बात, सो मतलब क्या हुआ भई, अब कैसे समझ लेगी, front side है, सबोज A वाला pathway और B वाला pathway, कितना हुआ है, it is exactly 50-50%, ये front से 50% एटाइक करता है, और back से 50% एटाइक करता है, इसका मतलब ये 50% बना होगा, R, जो बना हुआ है, ये 50% बना हुआ है, और जो S वाला configuration बना है, ये भी 50% बना हुआ है, क्या हुआ बताओ इसका, इसका नाम क्या बोलू, this is nothing but the racemic mixture, yes, और optically क्या होता है racemic mixture, very good, optically inactive, optically inactive, ये बन गया अपने पास, मतलब परफेक्ट अगर SN1 reaction होती है, ये तो कुछ ऐसे होगा, ये, ये सारी details involved है उसमें, परफेक्ट अगर SN1 reaction करनी है न, तो पहला step है carbocatine formation, carbocatine क्यों बना क्योंकि पहली step में attack नहीं कर सकता है, क्यों नहीं attack कर सकता है, weak nucleophilus, sterikinolus बहुत जादा है, तो पहले carbocatine बना, a planar species, a planar species के ओपर तो both sides attack हो सकता है, front or back, ये तो एक plane ही है न, बस, front, back, set attack है, बट कोईसे decide करेंगे, हरे, दोने से equal कर दो, 50% front side, 50% back side, इसलिए complete racemization होगा यहां पर, and racemic mixture मिलेगा, जो भी optically inactive है, समझ में आरी बात, समझ में आरी बात आपको, so this is two step reaction, पहला step fast है, rate determining, sorry, पहला step slow है, rate determining step है, second step fast है, why first step is slow, because octet is getting incomplete, it is slow reaction, it is slow reaction and take place in two steps, take place in two steps, okay, two steps है, अच्छा उसमें से पहला step क्या होता है, यही इदर ही भी लिख लेता है, तुरंट लिख देता है यही पर, step one क्या है, step one is formation of carbocation and step two क्या होती है, यह क्या होती है, यह क्या होती है, यह क्या होती है, यह क्या है, slow है, पहला वाला step जो है slow है, step step two क्या है, attack of nucleophile to form the product, this is fastest step, ठीक है ना, दूसरा, rate, second, जो आपन पॉइंट गोलता है, वो रेट के बारे मोलता है, rate is equal to k into concentration of rx, मतलब, तो first step में, अगर आप थोड़ा सा वापच जा करके देखे, the last slide जो था, वहाँ पर से आपको बता चल जाएगा कि the rate is nothing but, slow step of mechanism, और slow step कॉनसी थी पहली step थी और पहले step में, nucleophile picture में आया ही नहीं था, वो तो बस दूर रहकर के क्या कर रहा था, अपनी अनर्जी देखर के carbo ketan बना रहा था, तो पहले step में क्या है, सिर्फ substrate है, इसलिए rate is only dependent on the concentration of substrate, तो order क्या होगा ही बताओ, order क्या होगा ही इसमें, hence order is 1 and even molecularity, B1, क्योंकि rate determining step में सिर्फ एक ही reactant है वहाँ पर, दो है ही नहीं, इसलिए order and molecularity दोनो 1 होगा है, तीसरा, ठीक है ना, in third point we talk about this, what, stereochemistry, इसके stereochemistry के बारे में बात करते है अपन, है ना, तो, it forms racemic mixture, product is racemic mixture, जैसे उसमें क्या हो रहा था, inversion हो रहा था, जैसे उसमें क्या होता है, racemic mixture, racemization होता है, that is racemization, now, यहाँ पर जो extent of racemization है, that depends on the ability of living group, उसके बारे में I think we should talk later, अभी मैं उसको नहीं लाना था, बस यहाँ पर एक mention करके रखता हूं, कृआ हो, LG के आया अपना LG, living group है, यहाद रखना, ठीक है ना, अब इसमें फिर वो वाल्डान इंवर्जान से इसना कुछ फॉर्थ पॉइंट नहीं है तो उसको अपन निकाल देते हैं, इसमें वीक नुक्लियोफाइल, इसमें वीक नुक्लियोफाइल लगेंगे, से फार एक्जमपल, H2O, CH3OH, एट्सेटरा, ठीक है, हम लिखना है, यहाद पोलर शॉल्वंट बहुत अच्छी वात है, यहाँ पर क्या लगेगा, पोलर सॉल्वंट, क्या यूस करना है, पोलर सॉल्वंट है, तो, क्यूंकि, क्यूं पोलर सॉल्वंट बता है, वो जो आपक बता है, वो अदो आपन को स्थाइप करना है, उसको इच चाहिए क्या दो नधीन सॉल्वंट करना है, व्21 पोलर प्रोन प्रोंट, बता है यहाँ, पोलर प्रोंटिक, बता है ज्रोप, प्र legisl召वेक्त, बता है नॉलओ, बता हम यूज़ु ilave says. of rx. तो यहां पर अब्वेस्टी दिग्री किसका जाधे रहेगा? tertiary rx highly reactive रहेगा. क्यों? क्यों tertiary rx highly reactive रहेगा? क्योंभी stable carbocation. इसका जो carbocation बनेगा और stable रहेगा. फिर secondary rx, फिर primary rx, और फिर methyl में तो SN2 होता ही मतलब ऐसे. है ना? मिथाइल में तो क्या है SN1 होता ही नहीं है SN2 ही होता है इस इस डूट यह ऐसा क्यों आया Stability of Carbocatine due to Stability of Carbocatine सब्सक्राइब यह कुछ ऐसा है RF, RCL, RBR और RI लेगर तो अविशी बात है again same thing, again same thing better Living Group has more reactivity जब ग्रूप में देखते हैं तो better Living Group ही देखना है याद रखना इसमें Living Group में RI ही अभी भी ज़्यादा रियाक्टिव होगा तो next point क्या बसता है गहीं डिरेक्टी अडिग प्रोफ्य दायग्राम जैनना एनर्जी प्रोफ्य दायग्राम नहिंना असाँ सीध्य तो अडिगोफिल अटा चेम कितने सब्सक्रतित हैं कि जैंते कितने पीकस होंगे हैं capita हामेनी सन्थल येस दो दो पीक्स होंगे, very good उसमें से पहला पीक की जो हाइट वो जादा रहेगे वो दूसरा पीक का कम रहेगा, यादा है ठीके न, यह इसा होगा यह इसा होगा ओके तो इस वे इसमें क्या है बता है यहाँ पर सिर्फ rx है यहाँ पर क्या बना हुआ है r plus बना हुआ है after the completion of first step और first step यहाँ पर complete होगा यहाँ से second step, तो यहाँ पर बन गया क्या r oh plus x minus x minus बहार चला गया इसे तो इसको भी नहीं लिखना चाहिए क्योंकि यह r plus बन गया था तभी x minus बहार चला गया था r plus जब बन गया था था तभी x minus बहार चला गया था तो मैं और बतने टाहरा हों so यहाँ पर rx plus nu minus लिख सकता हूं और और बतने टाहरा चलाह सकता ह्य है but actually r plus बने के बाद सी हलाद है ठीक है, so basically what happens is that the activation energy for the first step is larger, that's why the peak of first step, यह जादा है, this is energy of activation होता है, और यह जादा है, यह जादा है, यह बड़ा है, why because, इसकी activation energy जादा है, तो ठीक है, यह पहले का transition state, यह transition state 1 है, और यह transition state 2 है, फिल रग़ा 1 को बड़ता है, तो यह जादा है